नमस्कार, आप देख रहे हैं The News और मैं रानी गुप्ता आपके साथ। इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है Uttar Pradesh से। बता दें, दरअसल यूपी के शहर Bareilly में रविवार को Kanwar Yatra के दौरान जमकर बवाल देखने को मिला। दरअसल यहां पर मस्जिद की छत से कुछ लोगों ने कांवड़ियों पर पथराव किया, जिसके बाद यहाँ का जो माहौल है वो काफी ज्यादा तनावपूर्ण हो गया, जिसके बाद भारी संख्या में पुलिस बल की तैनाती की गई। तो वहीं इस पूरे माहौल को बिगाड़ने की मंशा से सपा के नेता को गिरफ्तार किया गया है। इसी के साथ ही कई लोगों के खिलाफ एफआईआर दर्ज की गई है और बाकायदा जो Bareilly की पुलिस है वो सीसीटीवी फुटेज खंगाल रही है ताकि इस मामले को लेकर के जल्द से जल्द सख्त कार्रवाई की जाए। बता दें, कहा यह जा रहा है कि ये जो घटना घटी है जिसकी वजह से शहर का माहौल खराब हुआ है, तो इसको लेकर के पहले से ही तैयारी की गई थी, जिसकी वजह से अचानक से उस गली में कांवड़ियां पहुंचते हैं। करीब 200 की संख्या में ये कांवड़ियों का जत्था था और वो गंगा जल लेकर के जा रहे थे, जिसके बाद वहां पर मस्जिद की छतों से कुछ लोगों ने पथराव करना शुरू कर दिया, जिसके बाद यहां पर कई सारे लोग भी घायल हुए और ये पथराव जो है वो हंगामे में तब्दील हो गया। वहीं आपको बता दें कि अभी हाल ही में आ, वहां के जो मुख्यमंत्री हैं Yogi Adityanath, उन्होंने बाकायदा ये कहा था सख्त होते हुए कि अगर कोई भी राज्य की कानून व्यवस्था को बिगाड़ने की कोशिश करेगा तो वो धरती पर नहीं बल्कि पाताल में नजर आएगा। तो ऐसे में कहा यह जा रहा है कि क्या इस घटना को लेकर के कोई सख्त कदम उठाया जा सकता है। बता दें, दरअसल यूपी के शहर Bareilly में रविवार को Kanwar Yatra में बवाल कराने की पूरी तैयारी की गई थी। इसके लिए पहले से ही प्लानिंग की गई थी। गनीमत रही कि गलियां सकरी थीं और बीच में पुलिस फोर्स ने आकर धक्का मुक्की झेली, नहीं तो ये विवाद और भी ज्यादा बढ़ सकता था। जिसके बाद पूरे शहर भर की फोर्स को Bareilly के बरादरी और कांवड़ रूट पर तैनात कर दिया गया। बता दें कि कांवड़ियों की भीड़ को देखते हुए रैपिड एक्शन फोर्स तैनात कर दी गई। बता दें, माहौल बिगाड़ने के मुख्य आरोपी सपा के पूर्व पार्षद उस्मान की गिरफ्तारी के बाद चार घंटे के बाद कांवड़िए कछाला रवाना हो गए हैं। ये पहला कोई मामला नहीं है जब Kanwar Yatra में इस तरीके से विशेष समुदाय के लोगों द्वारा डीजे का विरोध कर पथराव किया गया हो। बता दें कि पास में वनखंडी नाथ मंदिर है तो चंद कदम की दूरी पर मस्जिद। रविवार की घटना में तीन लोग पुलिस हिरासत में हैं। इससे पहले भी Bareilly शहर और देहात में कई बार ऐसे विवाद देखने को मिले हैं। बता दें, इस बीच सोशल मीडिया पर भी इसके कई सारे जो वीडियो हैं हंगामे के वो काफी ज्यादा वायरल हो रहे हैं। तो कुछ लोग फैक्ट चेकिंग के नाम पर लगातार गलत इंफॉर्मेशन लोगों को ट्रांसफर कर रहे हैं और कहीं ना कहीं लोगों के बीच में दूरियां बनाने का काम कर रहे हैं। वहीं 23 जुलाई यानी कि कल रविवार की दोपहर करीब तीन बज के बीस मिनट पर ये जो घटना है वो घटित हुई थी। दरअसल 200 से 250 कावड़ियों की संख्या थी। आगे झांकी वाली कावड़ को ले जाया जा रहा था और पीछे डीजे था। जैसे ही बरादरी थाना क्षेत्र में जोगी नवादा मोहल्ले में कावड़ियों का जत्था पहुंचा तो डीजे बज रहा था। इस दौरान शाहनूरी मस्जिद से पहला पथराव किया गया। देखते ही देखते कावड़ियों में भगदड़ मच गई। डीजे का शोर अधिक था। जत्था 200 मीटर आगे बढ़ चला। इसी दौरान विशेष समुदाय ने पथराव करना शुरू कर दिया। कावड़ लाने वाले अमित कुमार दरबारी लाल ने बरादरी थाने में लिखित तहरीर देते हुए ये बताया है कि पूर्व पार्षद उस्मान अली और मस्जिद के मौलाना शाहनूरी सलीम, छोटे शाह, राशिद वाशिद और चांद मोहम्मद गुड्डू भूरा और 100 से 150 अज्ञात ने पथराव किया। बता दें कि कांवड़ियों का कहना यह भी है कि विशेष समुदाय के लोगों ने झांकी निकालने के दौरान कांवड़ यात्रा पर पथराव किया, कांच की बोतलें फेंकी, कांवड़ को खंडित कर दिया, भगवान भोलेनाथ की मूर्ति को भी तोड़ दिया गया। वहीं वहां पर मौजूद विशेष समुदाय के लोगों ने कांवड़ियों को गाली भी दी। बता दें कि कांवड़ियों पर पथराव हुआ और छह कांवड़ियों को चोट भी आई है, जिसके बाद कांवड़ियों की संख्या अधिक थी और नारेबाजी शुरू करते हुए दोनों तरफ से पथराव देखने को मिला, जिसके बाद दूसरे समुदाय के लोगों ने घरों के दरवाजे बंद कर छतों से पथराव करना शुरू कर दिया। बता दें कि बरादरी पुलिस कोतवाली थाना पुलिस वहां पर पहुंची, जिसके बाद आनन फानन में फोर्स के साथ एसपी सिटी राहुल भाटी भी पहुंचे और इसी के साथ ही पूरे यहां पर माहौल को संभाला गया और वहां पर जो स्थिति है वो काबू में की गई है। फिलहाल अभी भी शहर में पुलिस फोर्स की तैनाती की गई है ताकि माहौल इसी तरीके से शांत बना रहे। इसी के साथ ही कहा जा रहा है कि इसमें दो कांवड़ियां एवं उन्हें छोड़ने जा रही परिवार की दो महिलाएं भी इस पथराव से घायल हो चुकी है। जत्थे में शामिल वाहन भी क्षतिग्रस्त हो गए हैं। इसी के साथ ही एडीएम भी फोर्स के साथ पहुंच गए थे और वहां पर एक पुलिस की जीप भी क्षतिग्रस्त हो गई है। बता दें जिस तरीके से ये पूरा माहौल बिगड़ रहा था तो जहां इस माहौल को बिगाड़ने वाले मुख्य आरोपी उस्मान की गिरफ्तारी हुई, तब जाकर के माहौल थोड़ा शांत हुआ। बता दें कि कांवड़ियों का कहना है कि पथराव एवं विवाद के कारण उनका जत्था तितर-बितर हो गया। ऐसे में यात्रा दोबारा मस्जिद के पास से शुरू करेंगे। फोर्स के घेरे में जत्था उसी गली से निकलवाया गया। बता दें कि अभी कुछ ही दिनों पहले Uttar Pradesh के मुख्यमंत्री ने बड़ा सख्त ऐलान किया था और और भाषण भी दिया था। बता दें कि Uttar Pradesh के मुख्यमंत्री Yogi Adityanath प्रदेश की कानून व्यवस्था को लेकर के बेहद सख्त रहते हैं। आप कई बार खबर पढ़ते व सुनते होंगे कि अपराधियों की संपत्ति पर कैसे बुलडोजर चलाई गई हो। वहीं अब CM yogi ने माफियाओं और अपराधियों को फिर से चेतावनी दी है। दरअसल मुजफ्फरनगर में एक जनसभा को संबोधित करते हुए CM yogi ने कहा था कि भ्रष्टाचारी, अपराधी और बहन बेटियों की इज्जत के साथ खिलवाड़ करने वालों के लिए डबल इंजन की सरकार महाकाल है। साथ ही उन्होंने कहा था कि यूपी में जो कानून व्यवस्था बिगाड़ेगा वो धरती पर नहीं पाताल पे जाएगा। ऐसे में कहा यह जा रहा है कि जिस तरीके से पिछले साल भी कुछ ऐसा ही माहौल देखने को मिला था, जिसके बाद आरोपियों की पहचान सीसीटीवी फुटेज से करके सख्त कार्रवाई की गई थी, तो ऐसे में चाहे मेरठ की घटना हो या फिर अभी Bareilly में जो घटना घटित हुई है, तो ये जो घटनाएं हैं उसको लेकर के क्या कोई सख्त इंतजाम किया जाएगा, सख्त एक्शन लिया जाएगा, ये बातें भी उठ रही है। लेकिन जिस तरीके से लगातार माहौल को बिगाड़ने की कोशिश की जाती है, कानून व्यवस्था को हाथ में लेकर के लोगों को नुकसान पहुंचाने की कोशिश की जाती है, इसकी तमाम लोग निंदा कर रहे हैं। लगातार Bareilly में जो घटना हुई है उसके कई सारे फोटोज और सोशल मीडिया पर वीडियोस भी इसके वायरल हो रहे हैं। तो वहीं कुछ ऐसे भी लोग हैं जो कि फैक्ट चेकिंग के नाम पर अपनी दुकान चलाने वाले लोग इसको दूसरे तरीके से ऐड करके इसको गलत और भ्रामक तरीके से फैला रहे हैं ताकि लोगों को बरगलाया जा सके और उन्हें इस तरीके से झूठी खबर फैलाई जा सके। लेकिन आपको बता दें कि इस पूरे मामले को लेकर के फिलहाल पुलिस जो है वो एक्शन में है। लगातार सीसीटीवी फुटेज को खंगाला जा रहा है और जो तमाम वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहे हैं इसकी भी जांच कर रही है। साथ ही जिस गली से ये घटना हुई है वहां की भी पूरी तरीके से निगरानी की जा रही है, सीसीटीवी फुटेज को खंगाला जा रहा है और पुलिस का कहना है कि इसको लेकर के उचित कार्रवाई की जाएगी। फिलहाल इस खबर को लेकर के आपकी क्या राय है हमारे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। आगे की और भी अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।